बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एक्सेल के अंदर अगर आपके पास कोई इस तरीके से आपको एक लार्ज डाटा दे दिया जाए और इस पूरे लार्ज डाटा को आपने जो है वो एक शॉर्ट डाटा के अंदर कन्वर्ट करना है, यानी कि आपके पास जो है वो कुछ ही रॉस में व्यू नजर आए और आप उसको स्क्रॉल डाउन करके जो है वो उस पूरे डाटा को देख सकते हैं। अभी देखें मेरे पास जो है वो कुछ इस तरीके से मुझे स्क्रॉल करते हुए अपने पूरे डाटा को जो है वो देखना पड़ रहा है। अब अगर इसको शॉर्ट वे में करना है तो वो कैसे करेंगे? मैं यहाँ पर क्या करता हूं कि इस पहले वाली शीट के अंदर जितना भी डाटा है वो यही रहेगा। मैं एक और न्यू शीट जो है यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूं और इधर से पहली शीट से यहां से इन हेडिंग्स को मैं कॉपी कर लेता हूं। कंट्रोल सी कॉपी किया और यहां पर आप किसी भी रॉस के ऊपर आकर जो है वो कंट्रोल वी के साथ जो है आपने इनको पेस्ट कर देना है। अब इसके बाद आपको कितना डाटा है व्यू आपको देखना है, कितनी रॉस पे देखना है, उतनी ही रॉस आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है कि मुझे इतने एरियाज पे जो है वो अपना डाटा स्क्रॉल करके देखना है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, इतना डाटा सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ से मैंने बॉर्डर अप्लाई कर दिया। अब इसी रेंज के अंदर मुझे डाटा नजर आएगा किस तरीके से जब मैं अपने डाटा को स्क्रॉल करके देख सकता हूँ। अब मुझे एक और चीज में क्या करनी है, यहाँ पर जो आपको यहाँ पर एक डेवलपर का ऑप्शन नजर आ रहा है, इस ऑप्शंस के अंदर जाना है, आपको यहाँ पर इंसर्ट का ऑप्शन नजर आएगा। यहाँ पर जो आपके पास फॉर्म कंट्रोल वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आपको जो है वो स्क्रॉल बार का एक फंक्शन है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और एक स्क्रॉल बार जो है वो आपको यहाँ पर ड्रॉ कर लेनी है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेते हैं स्क्रॉल बार। अब इसके बाद कोई इसके ऊपर फॉर्मेटिंग देनी है तो वो आप दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर जो इसका बैकग्राउंड यानी जो सेल्स हैं इसके, इसके ऊपर जो मैं यहाँ फॉर्मेट अप्लाई कर देता हूँ तो वो मेरे पास है यहाँ पर इस तरीके से ब्लैक में। अब इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपने इसी स्क्रॉल बार के ऊपर राइट क्लिक करना है, यहाँ पर आपको फॉर्मेट कंट्रोल पे चले जाना है। फॉर्मेट कंट्रोल पे जाने के बाद आपके पास एक फॉर्मेट कंट्रोल का ऑप्शन ओपन होगा। यहाँ आपने करंट वैल्यू जो आपने सेलेक्ट करनी है वो आपने नंबर वन लिखना है। मिनिमम वैल्यूज आपने जो है यहाँ पर जो है वन टाइप करना है, क्योंकि कम से कम आपके पास वैल्यू कितनी शो हो, कहाँ से, वन से। अब मैक्सिमम वैल्यू के अंदर आपको क्या करना है, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। आपके पास जितना भी डाटा है, जैसे मान लीजिए कि मेरे पास वन से लेकर सिक्सटी तक का डाटा है, तो वन से लेकर सिक्सटी तक का डाटा आपको यहाँ पर कितनी रॉस पे दिखाना है, तो मैंने यहाँ पर one two three four five six seven eight nine ten यानी टेन रॉस का मेरा डाटा शो हो जाए। तो सिक्सटी हमारा लास्ट है, तो मैं यहाँ पर टाइप कर दूंगा फिफ्टी वन, यानी फिफ्टी वन से लेकर सिक्सटी तक आपके टेन डेज के ड्रॉ के अंदर आ जाते हैं। तो इसलिए मैंने लास्ट के टेन डेज तक जो है यहाँ मुझे डाटा शो नजर आए। उसके बाद इंक्रीमेंट चार्जेस वन रहेगा, पेज चेंज आपका टेन रहेगा। सेल लिंक के अंदर आपको क्या करना है, आपने सेल लिंक वाले सेल पे क्लिक करके आप शीट वन पर जाकर किसी भी एक सेल का आपको लिंक दे देना है। जैसे आपने यहाँ पर एक सेल को सेलेक्ट किया, कोई भी एक सेल, और इसके बाद आपने इसको कर दिया ओके। जैसे आप कर देंगे यहाँ पर ओके तो देखिए अभी स्क्रॉल बार यहाँ वर्किंग तो कर रहा है। अगर मैं शीट में जाके देखता हूँ तो देखिए यहाँ पर आपके जो है नंबरिंग चेंज हो रहे हैं। यही चीज मैं यहाँ पर भी करके दिखा सकता था, लेकिन वहीं उसी शीट पर रखा जहां पर हमारा डाटा है। तो ये देखिए मैंने स्क्रॉल नीचे किया तो ये देखिए मेरे पास यहाँ नंबरिंग चेंज हो रही है। अब डाटा को यहाँ पर कैसे लेकर आना है आपने, वो मैं आपको बताता हूँ। आपने यहाँ पर इस सेल पर आना है, यहाँ पर आपने इक्वल लगा के आपने ऑफ सेट का जो फॉर्मूला है इसको आपने राइट डाउन कर लेना है। रेफरेंस के अंदर आप चले जाएंगे शीट नंबर वन पे और उसके बाद यहाँ जो आपको हेडिंग नजर आ रही है इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर फॉर्मूला बार पर आकर आपने कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद आपसे रॉ पूछेगा। अब इस रॉ के अंदर आपको सेलेक्ट करना है इस वाले सेल को जहां आपने स्क्रॉल बार के लिए रेफरेंस को सेलेक्ट किया था, तो ये आपने सेलेक्ट करना है रॉ के लिए। और याद रखिएगा इसको आपने F4 से लॉक करना है। तो ये आपने जो है वो रॉ वाले ऑप्शंस को सेलेक्ट करके F4 आपने प्रेस कर देना है। जैसे आप F4 press करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप शीट नंबर टू पे आ जाएंगे। तो इसी फॉर्मूला बार के ऊपर रहना है आपको, यहाँ पर कॉमा लगाना है। कॉलम्स के लिए आपको यहाँ पर जीरो टाइप कर लेना है, ब्रैकेट आपको क्लोज करके आप कर देंगे एंटर। जैसे एंटर कर देंगे तो यहाँ से जो है वो आपने इस फॉर्मूले को कर देना है ड्रैग। जैसे ही आप यहाँ तक ड्रैग करेंगे तो ये देखिए आपका काम हो चुका है। अब जब मैं इसको ड्रैग करता हूँ, ये देखें नंबर टू नंबर थ्री, यानी कि नंबर वन ऊपर चला गया रिकॉर्ड, ये देखिए नीचे करता हुआ आ रहा हूँ मैं, तो ये देखें अब जितना मेरा डाटा था वन से लेकर सिक्सटी तक का, तो ये देखिए इस तरीके से मैं इसी एक शॉर्ट व्यू के अंदर मैं अपना पूरा डाटा स्क्रॉल करके देख सकता हूँ। ये देखिए जैसे ही मैं इसको लास्ट में करता हूँ तो ये देखिए लास्ट 51 से 60 तक का यानी कि हमें डाटा शो हो रहा है। अगर मैं आपको इस वाली शीट पे ले जाके दिखाता हूँ तो देखिए 60 तक हमारा डाटा मौजूद था। अब इस तरह जितना भी आपका ज्यादा डाटा ही क्यों ना हो, 100 तक हो, 500 तक हो, तो वो आप इस ट्रिक से जो है वो अपने पूरे डाटा को लॉन्ग टर्म से एक शॉर्ट टर्म के अंदर जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्रिक समझ आ गई होगी। तो इस क्लास की प्रैक्टिस कीजिए, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।